ajmer की रामगंज थाना पुलिस ने फायरिंग कर जानलेवा हमला करने के मामले में चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इस मामले में पहले भी दो आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। पुलिस ने मामले की जांच में जुटी है। रामगंज थाने के सब इंस्पेक्टर महादेव सिंह ने बताया कि जवाहर किनारी क्षेत्र में N S U I की जी सी इकाई अध्यक्ष राजेंद्र भड़ाना पर जमीनी विवाद के चलते फायरिंग का मामला सामने आया था। इस मामले में पीड़ित की ओर से रामगंज थाने में शिकायत दर्ज कराई गई। पुलिस ने सी सी टी वी फुटेज के आधार पर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी तो परिवार से के ही एक पक्ष द्वारा जिस फायरिंग की वारदात को साथियों की मदद से अंजाम दिया गया था। पुलिस ने इस संबंध में चारों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। सब इंस्पेक्टर महादेव वर्मा ने बताया कि चार आरोपी ajmer के ही रहने वाले हैं, जिनका नाम महेंद्र गुजर, शुभम जय सिंह रावत और रोहित को गिरफ्तार किया गया है, जिनसे फायरिंग और जानलेवा हमले के मामले में पूछताछ की जा रही है। मुकदमे में पहले भी महेश कुमार और सीताराम को गिरफ्तार किया जा चुका है, जिन्हें न्यायालय में पेश कर जेल भेज दिया गया। सब इंस्पेक्टर महादेव ने बताया कि इस मामले में चार आरोपियों के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज कराया गया था, बाकी अन्य रिपोर्ट भी दी गई थी। इस मामले में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। मारपीट करने वाले लोगों की पहचान कर अग्रिम अनुसंधान किया जाएगा। गौरतलब है कि जमीन विवाद के चलते राजेंद्र भड़ाना के ऊपर फायरिंग करते हुए बदमाशों ने लाठी डंडों से हमला किया था। इसी दौरान एक गोली उसके हाथ पर भी लगी थी।
सत्रह मार्च को फायरिंग और जानलेवा हमले संबंधित मुकदमा दर्ज हुआ था एक सौ चौबीस नंबर। उसके अंदर पांच नामजद आरोपी थे, जिनमें से दो को पहले गिरफ्तार किया जा चुका है और बाकी फरार चल रहे थे। उसमें से कल चार लोगों को गिरफ्तार किया है। उनके नाम है महेंद्र गुजर गुगरा का, शुभम उर्फ लाला है पुलिस लाइन के सामने, और जय सिंह रावत उर्फ भोला है गणेशगढ़ का रहने वाला है, और रोहित उर्फ टार्जन ये पुलिस लाइन के पास के रहने वाला है, जिनको कल गिरफ्तार किया, आज कोर्ट में पेश किया जाएगा।
जी सर, अ, तो इनसे कुछ बरामद हुआ है?
हाँ, इनसे पूछताछ कर रहे हैं,
जी। पूर्व में भी कोई है क्या इनके खिलाफ कोई मामले?
पूर्व में इनके मुकदमे चल रहे हैं।